Welcome to my channel. तो हम लोग सॉल्व करेंगे Exercise 8.4 के क्वेश्चंस को, और इसके पहले के जो एक्सरसाइजेज हैं उसका वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। ये हमारे पास जो फर्स्ट क्वेश्चन इसमें कहता है express the trigonometric ratios sine A, sec A and tan A in terms of cot A. हमारे पास ये जो साइन ए, सेक ए और टेन ए है, इसको किस रूप में नोट करने के लिए कहा गया है, तो कॉट ए के रूप में नोट करने के लिए कहा गया है। तो हम यहाँ पे यूज कर लेंगे ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़, और ये हमारे पास जो होता है इसको हम यहाँ पे पहले नोट कर लेते हैं और इसके बाद हम लोग सॉल्व करेंगे। तो जो पहला हमारे पास हुआ करता है ये बहुत ही सिंपल है, जैसे साइन स्क्वायर, हम यहाँ पे थीटा यूज कर लेते हैं एंगल के जगह, आप चाहें तो ए भी लिख सकते हैं, बी भी लिख सकते हैं। ओके, तो sine square theta plus cos square theta, ये हमारा कितना हुआ करता है, वन हुआ करता है। ये हमारा फर्स्ट हो गया। इसी तरह से सेकंड जो हमारा होगा वो हमारा होगा sec square theta minus tan square theta equal to one. तो इसको हम नोट कर लेंगे sec square theta minus tan square theta equal to one. और एक और हम यहाँ पे नोट करेंगे cosec square theta minus cot square theta equal to one. ये हमारा cosec square theta minus cot square theta equal to one. अब ये जो हमारे पास रिलेशन है इसको हम यूज करेंगे यहाँ पे एक्सप्रेस करने के लिए। तो पहले तो हम यहाँ पे साइन को किसमें लेके जाएंगे, साइन को लेके जाएंगे हम कॉट में। फिर हमारा जो अगला आता है सेक, उसको भी हम कॉट के रूप में एक्सप्रेस करेंगे और टेन को भी हम कॉट के रूप में एक्सप्रेस करने वाले हैं। तो आइए हम फर्स्ट में साइन को करते हैं। अब यहाँ पे देखिए साइन को हमको कॉट में रिप्रेजेंट करना है, तो साइन का डायरेक्ट रिलेशन कॉट के साथ नहीं है, साइन का रिलेशन कॉस के साथ है। ओके, तो अभी अगर हमारा डायरेक्ट होता साइन का कोसेक कॉट के साथ तो हम आसानी से ले जाते, लेकिन यहाँ पे साइन का कॉट कॉस के साथ है, तो अभी हमको क्या करना पड़ेगा ना, एक स्टेप यहाँ पे एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा। और वो स्टेप हम कैसे लेंगे, तो हमको यहाँ पे कुछ और भी जो फॉर्मूलेज हैं उसको हमको नोट करने पड़ेंगे। जैसे कि हमारे पास यहाँ पे फोर्थ नंबर में जो आएगा वो हमारा होगा sine theta into cosec theta, sine theta into cosec theta equal to one होगा। और इसी तरह से और भी हमारे रिलेशन हो जाएंगे, जैसे साइन का कोसेक के साथ लिए तो वन हुआ मल्टीप्लाई करने से। फिर हम यहाँ पे अगर टेन का लेते हैं, tan theta into cot theta, तो भी हमको यहाँ पे वन मिल जाएगा। और एक और हमारा यहाँ पे जो होगा वो सेक का होगा किसके साथ, तो कॉट के साथ, ठीक है, आ, सेक का कोसेक के साथ, आ, सेक और कॉस, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे क्या, sec theta into cos theta. तो sec theta into cos theta हमारा क्या हो गया, वन हो गया।
तो ये अब यहाँ पे देखिए हमको किसमें जाना है, साइन से जाना है, कॉट में जाना है। तो पहले हम क्या करते हैं, साइन से चल जाते हैं कोसेक में, जो कि साइन और कोसेक के बीच रिलेशन हमारा आ रहा है, और फिर कोसेक से चल जाएंगे कॉट में, क्योंकि कोसेक का कोस कॉट के साथ रिलेशन हमारा आ रहा है। तो अगर हम यहाँ पे देखें इस फॉर्मूला को, sine into cosec equal to one होता है, तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं इसको, ये हमारे पास हो जाएगा one upon cosec, one upon cosec A, क्योंकि थीटा के जगह हमारा ए है। अगर यहाँ पे एंगल जो रहेगा वही हमको रखना है, अगर थीटा रहेगा तो थीटा लिखेंगे, ए रहेगा तो ए लिखेंगे। तो साइन ए इक्वल टू हमने क्या लिख दिया, वन अपॉन कोसेक ए। कैसे लिख दिया, तो आप यहाँ पे देखिए हमारे पास ये जो फोर्थ नंबर का फॉर्मूला है, इससे ये हमारा कोसेक अगर राइट साइड जाएगा तो डिवाइड में आ जाएगा, तो sine equal to one upon cosec A हो जाएगा। अब जो हमारा दूसरा यहाँ पे है कोसेक का कॉट के साथ रिलेशन हमारा है, तो यहाँ से हमारा क्या बन जाएगा, अगर हम इसको लिखना चाहें, ये हमारा cosec square theta equal to right side अगर हम कॉट को ले जाएंगे तो वन प्लस हमारा क्या आएगा, कॉट स्क्वायर थीटा आएगा। अब अगर ये हमारा स्क्वायर है, इसको राइट साइड लेते हैं तो हमारा रूट में आ जाएगा, यानी कि root under one plus cot square theta. ये हमारा कब आएगा, जब हम कोसेक थीटा निकालेंगे, ठीक है। हम स्क्वायर को अभी राइट साइड शिफ्ट कर लिए, तो अब देखिए हमारा ये आ चुका है। कोसेक को हम क्या लिख सकते हैं, root under one plus cot square theta. ये हमारा कोसेक इक्वल टू क्या हो जाएगा, root under one plus cot square theta. अब थीटा के जगह हमारा ए है तो हम यहाँ पे ए लिखेंगे। अब देखिए साइन ये हमारा किस में रिप्रेजेंट हो चुका है, साइन ये हमारा आ चुका है किस में, कॉट ए में आ चुका है। तो ये हमारा आंसर हो गया। अभी और भी हम यहाँ पे देख लेते हैं, हमारे पास सेक है, सेक को लेके जाना है कॉट में, तो ये हम सेकेंड नंबर ले लेते हैं। ये हमारा क्या है ना, सेक ए। तो क्या सेक का डायरेक्ट कॉट के साथ रिलेशन है? सेक का रिलेशन टेन के साथ है, ओके, और सेक का रिलेशन कॉस के साथ है, लेकिन कॉट के साथ तो डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। तो अभी हम क्या करेंगे ना, यहाँ पे सेक से चल जाते हैं टेन में। हम क्या करते हैं, सेक थीटा से किस में ले जा चले जाएंगे, टेन में चले जाएंगे। और टेन का रिलेशन किसके साथ है, कॉट के साथ है, तो टेन से हम किस में चल जाते हैं, कॉट में चल जाते हैं। तो ये हमारा कुछ पाथ हो गया, सेक से हम टेन में जाएंगे और टेन से हम कॉट में जाएंगे, तो हमारा काम हो जाएगा। अभी देखिए हम इसी को फॉलो कर लेते हैं। तो सेक का हमारे पास जो टेन के साथ रिलेशन है वो ये हमारा सेकेंड नंबर पे है। तो अगर हम यहाँ से इसको सॉल्व करें तो हमारे पास क्या आता है, यहाँ पे अगर हम सॉल्व करके देखें, ये देखिए सेक स्क्वायर थीटा है minus tan square theta equal to one है। तो यहाँ से अगर हमको सेक स्क्वायर थीटा लेना हो तो टेन को हम राइट साइड लेंगे तो one plus tan square theta आ जाएगा। तो अगर हमको यहाँ पे स्क्वायर को राइट साइड शिफ्ट करना है तो हमारा क्या हो जाएगा, सेक थीटा ये root under one plus tan square theta होगा। तो अभी हम क्या करते हैं ना, सेक को लिख लेते हैं टेन के रूप में। तो सेक को हम लिखेंगे root under one plus tan square A. Okay, चूँकि थीटा के जगह हमारा ए है तो हम यहाँ पे ए लिख लिए। ये आप समझ गए, हम सेकेंड नंबर फार्मूला को यहाँ पे यूज किए हुए हैं। अब देखिए टेन का हमारा कॉट के साथ रिलेशन दिया हुआ है, तो टेन का अगर कॉट के साथ रिलेशन दिया हुआ है तो टेन से हमारा क्या आएगा, देखिएगा ये हमारा है tan theta into cot theta equal to one. तो यहाँ से टेन थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन अपॉन कॉट थीटा हो जाएगा। तो चलिए हम क्या करते हैं, टेन के जगह पुट कर लेते हैं वन अपॉन कॉट थीटा। तो चूँकि यहाँ पे स्क्वायर है तो हमारा स्क्वायर रहेगा, ये वन प्लस टेन की जगह हम क्या रखेंगे, वन अपॉन कॉट थीटा रखेंगे और इसका हमारा स्क्वायर होगा। चूँकि यहाँ पे ए है इसलिए हमको ए रखना है, थीटा आ गया। अब नेक्स्ट स्टेप में हम ले लेते हैं ये वन प्लस वन का स्क्वायर तो वन ही होगा और कॉट ए का स्क्वायर हमारा क्या हो जाएगा ना, कॉट स्क्वायर ए हो जाएगा। अब यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे या तो फिर यहीं पे आंसर रख सकते हैं। तो चलिए एलसीएम लेने से हमारा आंसर मिल जाएगा। ओके, तो इसको हम एलसीएम यहाँ पे ले लेते हैं। अब एलसीएम लेने का आसान तरीका क्या होगा ना, ये हमारा जो कॉट स्क्वायर ए है इसको वन से मल्टीप्लाई कर दें, तो वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा ना, ये हमारा कॉट स्क्वायर ए आ जाएगा, प्लस लिए और यहाँ पे वन है, वन रहेगा और हमारे पास डिनोमिनेटर में क्या है ना, कॉट स्क्वायर ए है। तो ये कुछ हमारा शॉर्ट ट्रिक हो गया एलसीएम लेने का। अब ये जो रूट आप देख रहे हैं ये दोनों के लिए है, न्यूमरेटर के लिए भी है, डिनोमिनेटर के लिए। तो चलिए हम पहले न्यूमरेटर के लिए लिखते हैं। ये हमारा क्या हो रहा है ना, cot square A plus one हो रहा है और डिनोमिनेटर में क्या हो रहा है, root under cot square A हो रहा है। अब यहाँ पे ये जो हमारा स्क्वायर है ना, इससे हमारा रूट कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बच जाएगा, ये हमारे रूट के अंदर है। यहाँ पे आपका कैंसिल नहीं होगा चूँकि प्लस वन में है, इसलिए ये स्क्वायर से ये रूट आपका कैंसिल नहीं होगा। यहाँ पे आपका वही रहेगा, cot square A plus one ही रहेगा और डिनोमिनेटर में आपका ये रूट कैंसिल हो चुका है, तो आपका यहाँ पे क्या आ जाता है, कॉट ए आ जाता है। और इस तरह से हम लोगों का आंसर यहाँ पे बन गया। हमने सेक को किसमें लेके चला गया, आ, सेक को हमने यहाँ पे कॉट के रूप में रिप्रेजेंट कर लिया है। तो नेक्स्ट हमारा यहाँ पे है टेन, और टेन को हमको रिप्रेजेंट करना है कॉट में, तो वो बिल्कुल आसान है, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। हमारे पास टेन ए है, इसको कॉट में लेके जाना है, तो डायरेक्ट रिलेशन होता है, हम लोग जानते हैं tan theta into cot theta equal to one होता है। तो टेन थीटा इक्वल टू हमारा हो जाएगा वन अपॉन कॉट थीटा, ये हमारा डायरेक्ट हो जाएगा, हम यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं। इसको tan A is equal to हम लिख सकते हैं वन अपॉन कॉट ए, और ये ईजिली हमारा आ गया। तो यहाँ पे हमने क्या किया ना, फर्स्ट नंबर के क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। हमको यहाँ पे रिप्रेजेंट करना था और ये हमारे पास जो दिया हुआ है आइडेंटिटी, इसका हमने यहाँ पे यूज कर लिया है और बड़े आसानी से इसको हमने रिप्रेजेंट कर लिया है। तो चलिए अब नेक्स्ट हम लोग सेकेंड नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। सेकेंड नंबर हमारे पास जो क्वेश्चन है इसमें क्या कहा गया है, write all the other trigonometric ratios of angle A in terms of sec A. हमको यहाँ पे सेक ए के टर्म में नोट करने हैं। तो हम लोग यहाँ पे फिर से नोट कर लेते हैं हमारे पास जो दिया हुआ है आइडेंटिटीज़, और उसके हेल्प से हम इसको कर पाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पे पहले नोट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने नोट कर लिया है रफ में, ठीक है, आप इसको ध्यान में रखेंगे, इसी से हमारा यहाँ पे सॉल्व होगा। तो हम साइन से स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम लोग क्या करेंगे ना, साइन ए, यहाँ पे एंगल हमको क्या लेना है, ए लेना है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे साइन ए। अब साइन से हमको जाना है कि इसमें सेक में जाना है, तो साइन का डायरेक्ट रिलेशन हमारा सेक के साथ नहीं है, साइन का हमारा रिलेशन किसके साथ है, कॉस के साथ है, ओके। और साइन का हमारा किसके साथ है, कॉसेक के साथ है। तो अभी हमको क्या करना पड़ेगा ना, एक बार हमको चेंज करना पड़ेगा यहाँ पे साइन से कॉस में, ठीक है। हम लोग पहले क्या करते हैं, आ, यहाँ पे साइन ए से हम लोग चले जाते हैं कॉस में, क्योंकि साइन का रिलेशन तो कॉस के साथ है और कॉस का रिलेशन हमारा सेक के साथ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं सेक और कॉस एक दूसरे से रिलेटेड है। तो पहले साइन से गए कॉस में और कॉस से हम चल जाएंगे कहाँ पे, सेक में चल जाएंगे। तो आइए हम यहाँ पे साइन से किस में जाएंगे, कॉस में जाएंगे। तो यहाँ पे हमारे पास फॉर्मूला है sine square theta plus cos square theta is equal to one. तो हम यहाँ पे इसको किस तरह से लिख सकते हैं, आ, अगर हम यहाँ पे लिखना चाहें तो देखिए यहाँ पे मैं लिख के आपको दिखाता हूँ। ये हमारे पास है साइन स्क्वायर थीटा ले लेते हैं plus cos square theta equal to one है। तो अगर हम कॉस स्क्वायर को राइट साइड लेंगे तो ये माइनस में हो जाएगा, तो sine square is equal to हो जाएगा हमारा one minus cos square theta. अब ये स्क्वायर है, इसको राइट साइड शिफ्ट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, sine theta is equal to root under, ये स्क्वायर राइट साइड शिफ्ट होगा तो रूट में आ जाएगा root under one minus cos square theta. ये हमारा हो गया। तो यहाँ भी हम इसी तरह से नोट करेंगे। साइन ए को हम क्या नोट कर सकते हैं, यहाँ पर साइन ए को हम नोट कर लेंगे साइन ए को हम नोट करेंगे root under one minus cos square A. तो चलिए ये मैंने ले लिया यहाँ पे root under one minus cos square A रखेंगे। अब देखिए कॉस का रिलेशन हमारा किसके साथ है, कॉस का रिलेशन हमारा यहाँ पे सेक के साथ है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, कॉस इक्वल टू हो जाएगा वन अपॉन सेक हो जाएगा। तो नेक्स्ट स्टेप में हम यहाँ पे क्या करेंगे, वन माइनस कॉस के जगह लिख देंगे वन अपॉन सेक। तो ये हम लिख दिए वन अपॉन सेक। चूँकि यहाँ पे स्क्वायर है इसलिए हम यहाँ पे स्क्वायर ले लेंगे, राइट। अब हम क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे। तो एलसीएम ले लेंगे यानी हम शॉर्ट ट्रिक अपनाते हैं। तो सेक स्क्वायर ये है, इसका वन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास वन ही आएगा। ये हमारा आ जाएगा सेक स्क्वायर, ये माइनस देंगे, यहाँ पे वन लिखेंगे और यहाँ पे डिनोमिनेटर में क्या है, सेक स्क्वायर ये, तो हमारा सेक स्क्वायर ये यहाँ पे रह जाएगा। अब देखिए ये जो रूट है ये दोनों के लिए है, तो हम न्यूमरेटर के लिए पहले नोट करेंगे। ये हमारा होगा sec square A minus one और फिर डिनोमिनेटर में हमारा जो है उसके लिए भी होगा, ये हमारा हो जाएगा सेक स्क्वायर ए। अब ये स्क्वायर से ये रूट हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा sec square A minus one, ये तो रूट के अंदर रहेगा, ये तो निकलेगा नहीं, और ये सेक स्क्वायर ये हमारा निकल जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा, सेक ए आ जाएगा। तो कुछ इस तरह से हमारा आंसर बन जाएगा। तो फर्स्ट नंबर तो हमने यहाँ पे साइन को रिप्रेजेंट कर लिया। अब यहाँ पे कहता है जितने भी हैं सभी को सेक में लेना है, तो साइन को हमने कर लिया, अब हम कॉस को करेंगे। तो कॉस का तो सेक के साथ डायरेक्ट रिलेशन है, आप यहाँ से देख सकते हैं, तो इसमें हमको कोई दिक्कत नहीं होगा। हमारा जो सेकंड होगा हम इसको लेते हैं कॉस ए, तो कॉस ए को हम डायरेक्ट लिख सकते हैं वन अपॉन सेक ए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये हमारा डायरेक्ट फार्मूला है, इससे हमारा दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट हमारे पास आता है टेन, तो टेन को हम क्या करेंगे, टेन को हम नोट करेंगे सेक के रूप में। तो टेन का डायरेक्ट रिलेशन सेक के साथ है, आप यहाँ से देख लीजिए, इसलिए ये भी हमको दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। सेक का और टेन का डायरेक्ट रिलेशन है, तो आइए इसको हम यहाँ पे चेंज कर लेते हैं। आ, हम यहाँ पे लिखेंगे टेन ए इक्वल टू हमारा क्या होगा, तो ऐसा करते हैं टेन स्क्वायर लेते हैं। Tan square is equal to हो जाएगा वन हमारा, ये हमारा वन प्लस हो जाएगा, ठीक है। ये यहाँ से फॉर्मूला हमारा देख लीजिए, one plus one minus sec square, नहीं नहीं वैसे नहीं होगा, हमारा सेक स्क्वायर होगा, ठीक है। यहाँ पे सेक पहले होगा, ये हो जाएगा sec square A minus one होगा, कुछ इस तरह से होगा। तो अभी हम क्या करेंगे ना, इस स्क्वायर को राइट साइड शिफ्ट कर देंगे, तो हमारे पास टेन ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, टेन ए इक्वल टू हो जाएगा sec square A minus one का रूट, ये हमारा हो जाएगा sec square A minus one का रूट, और ये आंसर हो गया। हमने यहाँ पे कौन सा रिलेशन यूज किया हुआ है, हम यहाँ पे यूज किए हुए हैं sec square A minus tan square A equal to one, ये रिलेशन हम यूज किए हुए हैं। तो टेन हमारा राइट साइड जाएगा तो प्लस, और वन हमारा इधर आएगा तो माइनस, तो sec square A minus one हमारा होगा टेन स्क्वायर ए। तो ये हमारा दूसरा चेंज हो गया। अब हम कॉट को लिखेंगे, तो कॉट का डायरेक्ट सेक के साथ रिलेशन नहीं है, आप देख लीजिए। ओके, कॉट का यहाँ पे टेन के साथ है और कॉट का कोसेक के साथ है। तो हम लोग क्या करते हैं ना, कॉट को पहले टेन में ले जाते हैं और टेन से हम सेक में ले आएंगे। तो आइए हम यहाँ पे पहले कॉट को लिखते हैं टेन के रूप में। तो हमारे पास है कॉट ए और ये हमारा हो जाएगा वन अपॉन टेन ए। क्यों हो जाएगा, तो कि tan into cot equal to one होता है। अब यहाँ पे देख लीजिए हमारा टेन ए जो है वो किस रूप में है, sec square A minus one इसका रूट है। तो आइए हम टेन ए को यहाँ पे चेंज कर देते हैं। टेन ए को हम लिख देते हैं one root under sec A, okay, sec square A, sec square A minus one, ये हमारा आंसर बन गया यहाँ पे। क्योंकि टेन ए इक्वल टू हमने यहाँ पे नोट कर चुका है sec square A minus one, तो वही हम यहाँ पे टेन ए की जगह क्या रख दिए, sec square A, sec square A minus one रख दिए। अब आप देख लीजिए साइन भी हो गया, कॉस भी हो गया, टेन भी हो गया, कॉट भी हो गया। अब हमारा आता है क्या, हमारा आता है कोसेक। तो चलिए हम कोसेक को ले लेते हैं। तो जब हम यहाँ पे कोसेक को लेंगे तो कोसेक का डायरेक्ट रिलेशन हमारा सेक के साथ नहीं आएगा। यहाँ पे कोसेक का जो रिलेशन है वो साइन के साथ है और कोसेक का जो है वो कॉट के साथ है। तो हम लोग क्या करते हैं ना, इसको हमको चेंज करना, हमको लेके जाना है कहाँ पे, सेक में लेके जाना है। तो कोसेक से अगर हम साइन में चल जाएं, ठीक है, और साइन से हम कहाँ पे चल जाएं, साइन से हम कॉस में चल जाएं और कॉस से हम सेक में चल जाएं, ये क्या तरीका हो गया। या तो फिर कोसेक से हम अगर चल जाते हैं कॉट में, ठीक है, तो कोसेक से हम कॉट में जा सकते हैं और कॉट से हम फिर टेन में जाएंगे और टेन से फिर हम सेक में जाएंगे। तो ये हमारा कुछ यहाँ पे पाथ बन जाएगा। तो आइए हम इसको करते हैं।
तो हम लोग यहाँ पे एक बार देख लें फ्लो चार्ट हमारा क्या होगा प्रोसेस। सबसे पहले हमारे पास ये है कॉसेक, ठीक है। कॉसेक से हम किस में चल जाएंगे, कॉसेक से हम जा सकते हैं साइन में। आइए हम साइन में आ जाते हैं। अब कॉसेक से अगर हम साइन में आ गए तो साइन से फिर हम जा सकते हैं किस में, आ, जा सकते हैं कॉस में। ओके, साइन से हम जा सकते हैं कॉस में, और कॉस का रिलेशन हमारा सेक के साथ है, तो इसके बाद हम यहाँ पे सेक में चल जाएंगे, यानी कि वन टू थ्री फोर हमको यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा। तो चलिए हम नोट करते हैं यहाँ पे कॉसेक। तो कॉसेक ए जो हमारा होगा ये हमारा क्या होगा, वन अपॉन साइन ए के इक्वल हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ वन अपॉन साइन ए लिख दिए। अब साइन से हमको जाना है कॉस में, तो हमारे पास रिलेशन क्या हुआ करता है, ये हमारा हुआ करता है साइन स्क्वायर ए प्लस में हुआ करता है cos square A equal to one. तो यहाँ से अगर हम लिखें साइन स्क्वायर ए तो वन माइनस हमारा हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए, और इस रूट को, इस स्क्वायर को राइट साइड ले जाएँ तो हमारे पास यहाँ पे रूट बन जाएगा, that is one minus cos square A बन जाएगा। अब देखिएगा साइन को हम यहाँ पे किस तरह लिख सकते हैं, one minus cos square A लिख सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे लिख देते हैं, ये हमारा वन हुआ और साइन के जगह हम लिखेंगे root under one minus cos square A. Sine से हम कॉस में आ गए, अब कॉस से हमको जाना है सेक में। तो देखिए कॉस इंटू सेक हमारा क्या होता है, वन होता है। ये हमारा होता है cos A into sec A equal to one. तो हमको यहाँ पे कॉस ए का वैल्यू क्या मिल जाएगा, कॉस ए का वैल्यू मिल जाएगा वन अपॉन सेक ए। तो चलिए हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं, ये हमारा वन हो गया, रूट के अंडर वन माइनस ये कॉस ए है तो इसको हम ले सकते हैं वन अपॉन सेक ए, यहाँ पे स्क्वायर है इसलिए स्क्वायर रखेंगे, that is sec square A. अब नेक्स्ट स्टेप में ये हमारा वन हो गया। अब यहाँ पे फिर से हम एलसीएम ले लेंगे, तो सेक स्क्वायर ए का वन से मल्टीप्लाई होगा तो ये हमारा क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर ए ही होगा, माइनस वन लेंगे और यहाँ पे डिवाइड में हमारा क्या है ना, सेक स्क्वायर ए है, तो ये हमारा सेक स्क्वायर ए अभी यहाँ पे रह जाएगा। अब इसको सॉल्व करते हैं तो ये हमारा क्या होगा, यहाँ पे वन तो रहेगा ही, और आप देखिएगा ये जो रूट है ये दोनों के लिए है, तो पहले तो हम यहाँ पे न्यूमरेटर के लिए लिखेंगे और ये हमारा होगा sec square A minus one, और डिनोमिनेटर में हमारा है सेक स्क्वायर ए, तो ये भी हमारा रूट के अंदर आएगा सेक स्क्वायर ए। अब ये सेक स्क्वायर से रूट हमारा कैंसिल हो जाएगा तो केवल सेक बचेगा। अब जो सेक बचेगा ये हमारा ऊपर यहाँ पे न्यूमरेटर में आ जाएगा, तो कुछ इस तरह से हो जाएगा। यहाँ पे देख लीजिएगा, ये स्क्वायर से रूट कैंसिल होगा और फिर सेक ये बचेगा, ये हमारा कहाँ चल जाएगा, न्यूमरेटर में आ जाएगा। तो हम इसको यहाँ पे लिखेंगे सेक ए अपॉन ये हमारा root under sec square A minus one. तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं sec square A minus one और ये हमारा आंसर आ गया। हमने यहाँ पे कोसेक को किसमें लेके चला गया, सेक में। तो अब देखिए यहाँ पे ज़्यादा हमारा डिफ़िकल्ट कहाँ हुआ, सेक से आ, हमको कोसेक को ले जाना है सेक में, एक इसमें प्रॉब्लम हो रहा है ज़्यादा, और एक यहाँ पे साइन से हम जा रहे हैं सेक में, और बाद बाकी जो और भी हमारे पास है वो बहुत ही आसानी से हमारा निकल चुका है। तो चलिए इसमें हमारा ये सॉल्व हो गया क्वेश्चन सेकेंड। अब हम क्वेश्चन नंबर थर्ड को यहाँ पे सॉल्व करेंगे। थर्ड नंबर क्वेश्चन में हम लोग को एवेलुएट करने के लिए कहा गया है, तो ये हमारा कैंसिल आउट होके वन आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे कैंसिल हमारा होगा कैसे, तो फॉर्मूला हम यूज करेंगे। अभी हमारे पास साइन स्क्वायर सिक्सटी थ्री दिया हुआ है और ये साइन स्क्वायर ट्वेंटी सेवन दिया हुआ है। तो हम क्या करते हैं ना, दोनों में से किसी एक को चेंज कर लेते हैं कॉस में। तो ये हमारे पास है कितना, ये है sine square sixty three degree और अगला है sine square twenty seven degree. तो हम क्या करते हैं, इसको हम यहाँ पे चेंज कर लेते हैं। ये जो हमारे पास है ट्वेंटी सेवन ना, इसको हम नाइन्टी के टर्म में लिखते हैं। तो नाइन्टी डिग्री में अगर हम यहाँ पे सिक्सटी थ्री डिग्री माइनस कर दें तो हमारा ट्वेंटी सेवन डिग्री आएगा। तो इसको हम यहाँ पे चेंज कर लिए। अब हमारे पास जो डिनोमिनेटर में है इसमें से भी हम एक चेंज करेंगे। ये हमारे पास कॉस स्क्वायर सेवनटीन है, तो इसको हम क्या करते हैं ना, नाइन्टी के टर्म में नोट कर लेते हैं। नाइन्टी माइनस हम कितना करेंगे, सेवेंटी थ्री कर लेंगे, तो हमारा सेवनटीन आ जाएगा। और प्लस में हमारे पास क्या है ना, यहाँ पे cos square seventy three degree. तो ये हमारा हो गया। नेक्स्ट स्टेप ले लेते हैं। ये देखिए साइन स्क्वायर सिक्सटी थ्री, तो ये हमारा एज इट इज़ रहेगा, sine square sixty three degree plus sine हमारा किसमें चेंज होता है, कॉस में। तो साइन नाइन्टी माइनस थीटा हमारा कॉस में आ जाएगा, तो ये हमारा हो जाएगा cos square sixty three degree. अब ये हमारा हो गया है। अभी डिनोमिनेटर में भी हमारा सेम होगा, यहाँ पे cos square ninety minus theta है ना, तो ये हमारा साइन में चेंज हो जाएगा, that is sine square seventy three degree आ जाएगा। और यहाँ पे कॉस स्क्वायर हमारा पहले से सेवेंटी थ्री डिग्री है। तो अब ये फॉर्मूला हमारा होता है sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है।
थीटा हमारा तो सेम है, यहाँ भी sine square theta plus cos square theta equal to one होता है, तो वन अपॉन वन हमारा क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा और ये हमारा सॉल्व हो गया। सेकेंड नंबर देखते हैं इसका, थर्ड नंबर का। फिर से हम यहाँ पे क्या करेंगे, चेंज कर लेंगे। तो साइन और ये कॉस है, कॉस को हम चेंज करके साइन में ले जाते हैं और यहाँ पे कॉस और साइन है तो साइन को हम चेंज करके कॉस में ले जाते हैं। तो आइए अभी हम लिखते हैं, साइन हमारे पास कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी फाइव डिग्री, और ये हमारा है कॉस कितना, सिक्सटी फाइव। तो कॉस को हम लिखते हैं नाइन्टी के टर्म में, तो नाइन्टी में हम कितना माइनस करेंगे, ट्वेंटी फाइव, तभी हमारा सिक्सटी फाइव आ जाएगा। प्लस ये हमारे पास है कॉस ट्वेंटी फाइव डिग्री पहले से है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे साइन को चेंज करना करना है, तो साइन को हम नाइन्टी के टर्म में लिखेंगे, नाइन्टी में ट्वेंटी फाइव माइनस करेंगे तो सिक्सटी फाइव आ जाएगा। अब ये देखिए हमारा क्या हो जाता है, साइन ट्वेंटी फाइव डिग्री और ये कॉस नाइन्टी माइनस थीटा हमारा क्या हो जाएगा, साइन थीटा, और थीटा का जगह कितना है, ट्वेंटी फाइव, प्लस ये हमारे पास कितना है, कॉस ट्वेंटी फाइव डिग्री और साइन नाइन्टी माइनस थीटा हमारा क्या हो जाएगा, कॉस थीटा, और थीटा का जगह कितना है, ट्वेंटी फाइव डिग्री। अब देख लीजिए sine theta into sine theta, ये हमारा क्या हो गया, साइन स्क्वायर थीटा हो गया, थीटा के जगह twenty five degree plus cos theta into cos theta that is cos square theta. अब आप देख लीजिए ये हमारा sine square theta plus cos square theta के टर्म में आ चुका है, तो ये हमारा कितना होता है, वन होता है, हमारा आइडेंटिटी है, इसलिए हम वन यहाँ पे लिख सकते हैं। तो सेकंड नंबर भी हमारा वन आंसर आ गया। ओके, फोर्थ नंबर में हमारे पास कहता है choose the correct option, justify your choice. तो हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे तभी हम यहाँ बता सकते हैं कि हमारा कौन सा आंसर करेक्ट है। तो आइए हम सॉल्व करते हैं। तो हमारे पास क्या दिया हुआ है ना, nine sec square A minus nine tan square A. तो हमारा क्या होगा ना, यहाँ पे नाइन हमारा कॉमन आउट हो जाएगा। तो जब नाइन हमारा कॉमन आउट हो जाएगा तो यहाँ बचेगा सेक, यहाँ से हमारा क्या बचेगा, सेक स्क्वायर ए, और ये नाइन तो बाहर चला गया तो हमारा यहाँ पे आ जाएगा टेन स्क्वायर ए। तो नेक्स्ट स्टेप में ये देखिए sec square A minus tan square A equal to one होता है, हम यहाँ पे वन रखेंगे, नाइन इंटू वन हमारा नाइन हो जाएगा और हमारा आंसर यहाँ पे क्या है, बी नंबर पे नाइन है। तो बी नंबर हमारा करेक्ट हो रहा है, हम यहाँ पे नाइन नोट कर लेंगे और हमारा बी नंबर का ऑप्शन करेक्ट हुआ।
अब यहाँ पे हमको फिर से सॉल्व करना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं ना, ये हमारे पास टेन थीटा जो है इसको हम लिखेंगे sine theta upon cos theta, ये हमारा रिलेशन हुआ करता है। और सेक थीटा है इसको हम लिखेंगे one upon cos theta. Okay, अगला ही यहाँ पे भी हमारा हो जाएगा वन, और कॉट को हम लिखेंगे यहाँ पे cos theta upon sine theta, right. Minus में कोसेक को हम लिखेंगे one upon sine theta. Okay, हम यहाँ पे यूज किए हुए हैं आइडेंटिटी। अब हमारा एलसीएम यहाँ पे आ जाएगा, तो एलसीएम हमारा आ जाएगा, ये हमारे पास एलसीएम में क्या आएगा, कॉस आ जाएगा, क्योंकि यहाँ दोनों ही जगह हमारा कॉस है। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे एलसीएम में कॉस ले लेते हैं। ओके, ये हमने ले लिया कॉस थीटा। अब यहाँ पे वन है तो वन से डिवाइड करेंगे तो कॉस ही आएगा, इसका मतलब यहाँ पे हमारा क्या आएगा, कॉस थीटा प्लस कॉस से कॉस को डिवाइड करेंगे वन आएगा, और यहाँ पे साइन थीटा है तो हमारा क्या आ जाएगा, साइन थीटा। और ये प्लस में हमारा कॉस से कॉस डिवाइड हुआ तो वन आएगा, वन से वन को मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे वन ही हमारा बच जाएगा। सेम हम यहाँ पे करने वाले हैं, हमारा यहाँ पर भी एलसीएम आ जाएगा और एलसीएम हमारा यहाँ पे क्या आएगा, साइन आ जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पे ले लेते हैं साइन थीटा, यहाँ पे वन है, वन से डिवाइड करेंगे साइन थीटा, साइन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा यहाँ पे साइन थीटा ही आएगा। प्लस में साइन से साइन डिवाइड हुआ क्या आएगा, वन, वन को हम कॉस से मल्टीप्लाई करेंगे कॉस थीटा, माइनस साइन से साइन कट गया तो हमारा वन बच रहा है। अब आप देख लीजिए यहाँ पे हमारा क्या हो रहा है ना, आ, ये मैच करेगा, हम मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारा हो जाता है sine plus cos plus one, यहाँ पर भी sine plus cos minus one, तो a plus b into a minus b में हमारा ये टूट जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे लिखेंगे ए प्लस बी, तो ए के जगह हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा ना, sine theta plus cos theta, ये हमारा हो गया ए। तो a plus b into a minus b, तो हमारा ये a square minus b square, b के जगह हमारा वन है तो वन का स्क्वायर हमारा हो जाएगा। और नीचे हमारा क्या है, साइन है और कॉस है, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो साइन इंटू कॉस ही हमको यहाँ पे मिल जाएगा, sine theta into cos theta. अब इसमें हमको क्या करना पड़ेगा, इसमें हमको यहाँ पे लेना पड़ेगा formula a square a plus b का होल स्क्वायर, तो ये हमारा हुआ करता है a square plus b square, b की जगह कॉस है तो हमारा कॉस स्क्वायर, और फिर हमारा होता है प्लस टू ए बी, तो हम लेंगे यहाँ पे plus two a b, two में हमारा यहाँ पे आ जाएगा sine theta into cos theta, तो a square plus b square plus two a b हमने ये तोड़ लिया, माइनस में हमारा यहाँ पे वन स्क्वायर है तो वन का स्क्वायर हमारा वन ही रहेगा, और हमारे पास डिनोमिनेटर में क्या है, sine theta into cos theta. तो चलिए अभी हम यहाँ पे डिनोमिनेटर में हम लिख देते हैं sine theta into cos theta. यहाँ तो कुछ भी चेंज नहीं किए। अब देखिए हमारा क्या होगा, ये sine square theta plus cos square theta equal to one हो जाएगा। तो अभी हम यहाँ पे वन लिख लेते हैं, sine square plus cos square is equal to one, और ये हमारे पास यहाँ पे है two sine theta into cos theta, और ये हमारा है माइनस में वन, और डिनोमिनेटर में क्या है हमारा sine theta into cos theta. अब देखिए ये हमारा है प्लस वन माइनस वन, ये हमारा कैंसिल आउट हो गया, दोनों हमारा ख़त्म हो गया। तो हमारे पास बच क्या गया, ये बच गया two sine theta into cos theta upon हमारे पास आ गया sine theta into cos theta. अब आप देखिए साइन से साइन कैंसिल, कॉस से कॉस कैंसिल, हमारे पास बचा क्या, केवल टू बच गया। तो टू हमारा आंसर हो रहा है। अब टू हमारा कहाँ पर है, ये सी नंबर ऑप्शन पे है, तो C number is the correct answer. हम यहाँ पे टू लिखेंगे और टू हमारा आंसर हो गया। ये सेकंड नंबर भी हमारा सॉल्व हो गया। थर्ड नंबर पे हम क्या करेंगे, फिर से यहाँ पे इसको चेंज करते हैं, आइए हम सॉल्व करेंगे। तो सेक ए हमारे पास है, इसको हम लिख सकते हैं वन अपॉन कॉस ए। तो चलिए यहाँ पे हमने नोट कर लिया वन अपॉन कॉस ए, और ये हमारा साइन ए है, टेन ए है, टेन ए को हम लिखेंगे sine A upon cos A, और यहाँ पे हमारे पास मल्टीप्लाई में है वन माइनस साइन ए। अभी इसको एज इट इज़ रहने देते हैं। अब देखिए हमारा एलसीएम आ जाएगा, तो कॉस ए और कॉस ए का एलसीएम तुम्हारा कॉस ए ही आएगा। जब एलसीएम सेम है तो न्यूमरेटर में कोई चेंज नहीं आएगा, ये हमारा वन प्लस साइन ए ही रह जाएगा। ओके, और यहाँ पे हमारे पास है वन माइनस साइन ए। तो अब देखिए ये हमारे पास है one plus sine A multiply में one plus one plus sine A multiply one minus sine A. तो ये फॉर्मूला हमारा आ जाएगा A plus B into A minus B. A हमारे पास होता है A plus B into A minus B, that is A square minus B square. तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा ए स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर वन होगा, माइनस ये बी स्क्वायर यानी साइन का स्क्वायर, तो साइन का स्क्वायर हमारा साइन स्क्वायर हो जाएगा, तो वन माइनस साइन स्क्वायर हो गया। और हमारे पास डिनोमिनेटर में क्या है, कॉस ए है। अब देखिए वन माइनस साइन स्क्वायर हमारा क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर हो जाएगा, हमारा रिलेशन जो हुआ करता है उसके अकॉर्डिंग। तो ये हमारा कॉस ए। अब कॉस से कॉस हमारा कैंसिल आउट हुआ तो हमारे पास क्या बच जाएगा, कॉस बच जाएगा। ओके, यहाँ पे हमने कौन सा रिलेशन यूज़ किया, यहाँ पे हमने यूज़ किया है sine square A plus cos square A is equal to one. ठीक है, इस रिलेशन को हम यहाँ पे यूज़ किए हुए हैं। ओके, तो अभी हमारा आंसर क्या आ रहा है, कॉस ए। अब कॉस ए हमारा कहाँ पर है, ये डी नंबर पे है, तो हमारा डी नंबर क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो अभी देखिए हमको क्या करना पड़ेगा, हम क्या करते हैं यहाँ पे टेन और कॉट दोनों को ही हम चेंज कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे वन प्लस टेन को क्या लिख सकते हैं, साइन अपॉन कॉस, इस पे स्क्वायर है तो हम स्क्वायर रखेंगे, sine A sine square A upon cos का स्क्वायर ए। और यहाँ पे हमारा हो जाएगा कॉट है, इसको हम लिखेंगे cos square A upon sine square A, right. अब हम एलसीएम लेंगे तो यहाँ से हमारा इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, हम शॉर्ट शॉर्ट ट्रिक ले रहे हैं, ये हमारा कुछ इस तरह से cos square A plus sine square A, और यहाँ पे हमारा क्या है ना कॉस स्क्वायर ए, ठीक है। अब ये होल डिवाइड बाय हमारा कितना है, फिर से यहाँ पे होगा साइन स्क्वायर इधर से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हमारा होगा साइन स्क्वायर ए प्लस ये हमारा हो गया cos square A upon sine square A. अब आप देखिए हमारा ये दोनों ही सेम आ गया है तो कैंसिल आउट हो जाएगा। ओके, ये आप ऐसा कीजिए, इसको फॉर्मूला पे ही ले लीजिए। यहाँ पे sine square A plus cos square is equal to one और यहाँ पे हमारा हो गया कॉस स्क्वायर ए। तो चलिए कॉस स्क्वायर ए नोट कर लिए, डिवाइड बाय यहाँ भी हमारा वन आ जाएगा और ये हमारा साइन स्क्वायर ए आ गया। अब देखिए ये सबसे नीचे हमारा है, ये यहाँ से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हमारा क्या हो जाएगा साइन स्क्वायर ए, और ये बीच वाले मल्टीप्लाई हो जाएंगे cos square A into one that is cos square A. Sine square upon cos square हमारा क्या हो जाएगा टेन स्क्वायर ए हो जाएगा। अब टेन स्क्वायर ए हमारा कहाँ पर है, डी नंबर पे है, तो हम डी नंबर को टिक कर लेते हैं और ये आप लिख सकते हैं यहाँ पे टेन स्क्वायर ए। तो इस तरह से हमारा ए भी सॉल्व हो गया। तो आज के वीडियो में बस यहीं तक। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। So thanks for watching, have a glorious day ahead.